हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो के टॉपिक में हम जानने वाले हैं Beta3 Amplifier के बारे में, जो कि DT3000 है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ इसका प्राइस, अप्रॉक्स प्राइस आपका कितना पड़ जाता है, और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा स्पेसिफिकेशन, क्योंकि यहाँ पर एक भाई का कमेंट आया था कि Beta3 DT3000 का प्राइस और इसका जो है इसमें हम एक हज़ार we to का स्पीकर चला सकते हैं या नहीं। तो ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में, तो वीडियो के एंड तक देखते रहिएगा। और मैंने एक कम्युनिटी में एक पोल डाला था कि यहाँ पर वीडियो कितने बजे मैं अपलोड करूँ यूट्यूब में, तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा वोट यहाँ पर वोट मिले हैं सात से नौ बजे तक। तो यहाँ पर साठ परसेंट वोट यहाँ पर हमें सात से नौ बजे सुबह में मिले हैं। तो वीडियो ज़्यादातर अब सात से नौ बजे तक में आपको मिल जाएगी, तो आप तैयार रहिएगा देखने के लिए। अगर आप चैनल में नए हैं तो नीचे जाकर subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बात करते हैं यहाँ पर Beta3 DT3000 के बारे में। तो यहाँ पर सारा चीज़ मैं आपको बताऊंगा, स्पेसिफिकेशन, स्पीकर कितना चलेगा, पंद्रह सौ वाट का बेस चलेगा या नहीं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर Beta3 DT3000 के बारे में स्पेसिफिकेशन पहले देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पे चार ओम में आपको मिल जाता है दो हज़ार वाट का पर चैनल आउटपुट, और यहाँ पर एट ओम्स में आपको मिल जाता है तेरह सौ वाट का पर चैनल आउटपुट। वहीं हम बात करते हैं डंपिंग फैक्टर क्या, तो यहाँ पर आपको पाँच सौ मिल जाता है। पावर सप्लाई आपको देना है दो सौ बीस वोल्ट से लेकर दो सौ तीस वोल्ट तक, उससे ऊपर आपको नहीं जाना है, दो सौ दस भी रहेगा तो चलेगा। यहाँ पर इसका एम्पलीफायर का नेट वेट हो जाता है पंद्रह किलो पाँच सौ ग्राम। एम्पलीफायर जो है काफ़ी लाइट वेट है, जो कि एक आदमी काफ़ी अच्छे से इसको उठा सकता है। बात करते हैं इसके प्राइसिंग के, तो प्राइस मैं वीडियो के एंड में ही बताता हूँ, वीडियो के एंड तक देखते रहिएगा। बात करते हैं पहले यहाँ पर एम्पलीफायर का लुक देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर दो चैनल का एम्पलीफायर है, इसका मॉडल है, और यहाँ पर ब्रांड यहाँ पर आपको मिल जाएगा Beta3, और इधर DT3000 आपको दिख रहा होगा लोगो। तो बात करते हैं यहाँ पर इसमें हम कितने हज़ार वाट का स्पीकर चलाएंगे। तो यहाँ पर आप स्पीकर चला सकते हैं, मान लेते हैं यहाँ पर दो बेस चलाते हैं, तो यहाँ पर दो बेस आप चलाते हैं तो यहाँ पर आप बारह सौ वाट का आर एम एस पावर में आप दो स्पीकर चला सकते हैं, जैसे कि एक स्पीकर एक चैनल में, एक स्पीकर दूसरे चैनल में। वहीं हम बात करते हैं पंद्रह सौ वाट के बेस के बारे में, जैसे कि भाई का कमेंट आया था एक हज़ार we to speaker चलेगा नहीं, मतलब चलेगा या नहीं चलेगा। तो जी हाँ, यहाँ पर आप दो स्पीकर आप इसमें इसमें काफ़ी अच्छे से चला सकते हैं, जो कि यहाँ पर पंद्रह सौ वाट का ए एस पावर में आपका एक हज़ार we to speaker आता है। यहाँ पर एक एक चैनल में एक एक बेस आप काफ़ी अच्छे से रन करवा सकते हैं, काफ़ी अच्छा आपको बेस मिल जाएगा। वहीं हम बात करते हैं चार ओम्स में, तो यहाँ पर दोस्तों आपका मिल जाता है दो हज़ार वाट का पर चैनल आउटपुट। तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे एक हज़ार वाट का चार बेस, मतलब कि एक हज़ार वाट का दो बेस पैरेलल कनेक्शन में एक चैनल में हम चलाएंगे और दो बेस दूसरे चैनल में चलाएंगे।
तो काफ़ी अच्छा आपको साउंड देखने को मिल जाएगा मिल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर चार रूम में हमारा 2000 वाट का आउटपुट मिल जाता है एम्पलीफायर से, और हम यहाँ पर एक एक हज़ार वाट का जो है दो स्पीकर चलाएंगे तो 2000 वाट का लोड हम इसमें डालेंगे, जो कि एम्पलीफायर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। काफ़ी अच्छे से यहाँ पर आपको साउंड देखने को मिल जाएगा। ज़्यादा बेस आपको चाहिए तो आप एट ओम्स में इसको यूज़ करिए, काफ़ी अच्छा आपको रिस्पॉन्स आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि पंद्रह सौ वाट का दो बेस ए एस पावर में। और वहीं हम बात करते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में, तो यहाँ पर Beta3 DT3000 का प्राइस अप्रॉक्स प्राइस आपका पड़ जाता है लगभग तैंतीस हज़ार के पैंतीस हज़ार के बीच में लगभग प्राइस है। तो प्राइस जो है ऊपर नीचे हो सकता है, आपके मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है, आप मार्केट में जो है पता कर लीजिएगा। अगर आपके पास ये एम्पलीफायर है तो नीचे कमेंट में बताइएगा एम्पलीफायर कैसा चल रहा है और आप कैसे यूज़ करते हैं, कितने वाट का स्पीकर यूज़ करते हैं, और आपका जो है आपके मार्केट में जो एम्पलीफायर का प्राइस आपको कितना पड़ा था। आप अगर इसको कमेंट करते हैं इस एम्पलीफायर का प्राइस के साथ तो मैं आपका कमेंट पिन करने वाला हूं। तो जल्दी से नीचे जाइए और आप कमेंट में बताइएगा कि एम्पलीफायर का प्राइस आपके मार्केट में कितना है और आपने मतलब कितना में लिया है और कैसा चल रहा है। तो ये सारी चीज़ मैं आ, मतलब आप कमेंट में बताइएगा। और वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल में नए हैं तो नीचे जाकर subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डीजे से रिलेटेड ऐसे वीडियो अपलोड करता हूँ इस चैनल में। और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा, वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए ये जरूर जरूर बताइएगा, क्योंकि भाई का कमेंट आया था तो इसलिए मैंने सोचा कि इस टॉपिक पर वीडियो बनना चाहिए। तो आप भी कमेंट करिए, आपके टॉपिक में भी वीडियो बन जाएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।